ठीक हो गया। मैटर जो है वो क्या है, जॉन डाल्टन्स के मुताबिक। अब ये भी पूछा जा सकता है किसके मुताबिक, किन के मुताबिक जो, अ, अ, मैटर है वो एलिमेंट्स एटम से मिलके बना हुआ है, तो ये किसके मुताबिक है, जॉन डाल्टन, जॉन डाल्टन्स के मुताबिक। ठीक हो गया जी। अब एटम्स जो है ना, एटम्स है वो डिफरेंट एलिमेंट्स में डिफरेंट होते हैं, ठीक है। जैसे अब आपको ये चीज पता होनी चाहिए, मैं एक आपको एक स्ट्रक्चर बता दूं। chemistry सारी के सारी बेस कर रही होती है एटम के ऊपर। अब एटम जो है इसके, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है कि ये हम इसको सपोज कर रहे होते हैं, ये लाइक ए सर्कुलर होता है, ठीक है, स्फेरिकल होगा। इसके सेंटर में क्या होता है, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में क्या होते हैं, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, ठीक है, जिसे हम कह सकते हैं पी एंड एन, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे होते हैं, इसके गिर्द गर्दिश कर रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं। तकरीबन जो पीरियोडिक टेबल में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं कितने हैं, 118, जिनमें से कुछ जो है वो नेचुरल है और कुछ क्या है, आर्टिफिशियल है। जिनमें से तकरीबन तकरीबन 94 तक क्या है, नेचुरल है, और 24 तक क्या है, आर्टिफिशियल है। क्लियर? नोट कर रहे हैं आप सब? यहां तक समझ आई? यहां तक समझ आया?
Yes ma'am.
ठीक है, मैं इस चीज इसलिए बेसिक से लेके चल रही हूँ आप लोगों को कि जिस जिस बच्चे का बैकग्राउंड बिल, भी, बिल्कुल भी साइंस का नहीं होगा ना, तो वो भी इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकेगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसके सारी डेफिनेशंस को, लेकिन जो चीजें हमें इंपॉर्टेंट है, जैसे ये एटम एटम क्या स्मॉलेस्ट पार्टिकल है किसका, मैटर का, ठीक है, ये किसके मुताबिक, जॉन डाल्टन्स के मुताबिक, ठीक है। मैटर क्या, अब chemistry क्या है, मैटर की स्टडी करते हैं, मैटर की कौन कौन सी जो कंपोजिशन की चेंजेस की, टाइप्स की, उनके केमिकल रिएक्शंस की, इन तमाम को हम क्या कहते हैं, इस तमाम को हम क्या कहते हैं, chemistry, ठीक है। अब हमने एटम को देखा, एटम के सेंटर में क्या होता है बताएं, एटम के सेंटर में क्या होता है, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स।
न्यूक्लियस
अच्छा, प्रोटॉन्स पे चार्ज कौन सा होता है, प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है।
पॉजिटिव होता है मैम।
इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज कौन सा होता है, नेगेटिव होता है। और एक और बात याद रखिएगा कि जो प्रोटॉन्स हैं, प्रोटॉन्स जो हैं वो 1840 टाइम या सम टाइम आपको 1832 भी नजर आता है कुछ बुक्स में, हैवियर होता है, टाइम्स हैवियर होता है किससे, इलेक्ट्रॉन से। क्लियर? जो प्रोटॉन है वो 1840 टाइम्स या 1832 टाइम्स हैवियर होता है इलेक्ट्रॉन से। और एक बात याद रखिए आप लोगों ने, न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं होता, ठीक है, न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं होगा। क्लियर? अब ये तमाम चीजें हमने देख ली और हमने ये देखा कि प्रोटॉन जो है वो 1840 गुना ज्यादा टाइम्स हैवियर है as compare to the electron, heavier है, ठीक है। अब अगर आपसे ये पूछा जाए पीरियोडिक टेबल में टोटल एलिमेंट्स कितने हैं, अभी मैंने बताया है जी फुरकान शाह,
एक सौ अठारह।
जी मैम।
पीरियोडिक टेबल में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं?
Ninety six.
<clears throat> अभी बताया मैंने। कोई और?
मैडम एक सौ अठारह।
मैम एक सौ अठारह।
अमरीन बताएँगे, अमरीन बताएँ।
मैम एक सौ अठारह।
118, वेरी गुड। और जिसमें से नेचुरल कितने हैं? 94, ठीक है। 92 भी टाइम कहा जाता है, लेकिन एग्जैक्ट 94 है, ठीक है।
नाइन्टी फोर।
तो जो इनमें से ऑप्शन दोनों इकट्ठे नहीं आएँगे अगर आते हैं, लेकिन जो एग्जैक्ट 94 है, ठीक है। और इसके अलावा सारे क्या होते हैं? आर्टिफिशियल होते हैं। अच्छा याद रखिएगा जितने भी आर्टिफिशियल एलिमेंट्स होते हैं ना, उन तम, वो, वो क्या कर रहे होते हैं, ऑटोमेटिकली रेडिएशंस खारिज कर रहे होते हैं, ये तो आपको पता होगा ना, ठीक है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स उन्हें हम कहते हैं इसलिए, ठीक है, रेडिएशन एमिट कर रहे होते हैं इसलिए हम उनको क्या कहते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स कहते हैं, ठीक है। जिनमें सबसे कॉमन एग्जांपल है यूरेनियम की, जिसको हम बहुत सारे पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, अब इससे रिलेटेड मकसद इसको याद करवाना नहीं है कि इसके डेफिनेशंस क्या है क्या है, बस ये इंपॉर्टेंट चीजें जो जो मैं बता रही हूँ कि आप लोगों ने लिखते जाना है, और इतनी डिटेल में यकीन माने नहीं बताते होते, ठीक है। लाइटेस्ट अगर आपसे पूछा जाए, लाइटेस्ट यानी कि सिंपलेस्ट एलिमेंट कौन सा है, लाइटेस्ट एलिमेंट कौन सा है, तो आप कहेंगे क्या, कौन सा है, हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन। राशिदा बच्चे सो रही हैं आप?
नहीं मैम।
तो राशिदा प्लीज एक एक्टिवली बोला करें, एक्टिवली बोला करें, मैं आपको कितने बार भी ये चीज बोल चुकी हूँ।
मैम, सुन रहे-
और अगर आपसे पूछा जाए सबसे कम्प्लेक्स एलिमेंट कौन सा है, कॉम्प्लेक्स एलिमेंट कौन सा है, तो वो कौन सा है, यूरेनियम, ठीक है।
जी।
हाइड्रोजन, हाइड्रोजन पीरियोडिक टेबल का वैसे फर्स्ट एलिमेंट है और इसका एटॉमिक नंबर होता है 1, ठीक है। और कम, जो यूरेनियम है ये इसे रिप्रेजेंट करते हैं यू से, इसका सिंबल होता है यू, और इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, 92, ठीक है। और इसी को, इसको रेडियो एक्टिव या एनर्जी प्रोडक्शन में भी इस्तेमाल किया जाता है, टरबाइंस को चलाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ज्यादा अमाउंट में इसे न्यूक्लियर फिशन और फ्यूजन रिएक्शन जैसे से करवाए जाते हैं, किससे, यूरेनियम से, ठीक है। याद रहेगी ये चीज?
जी मैम।
ओके, अच्छा जी, इसके बाद देखिए अभी तक हमने जो चीजें देखी उसमें अपने एलिमेंट्स का थोड़ा सा तारुफ देखा, उसमें लाइटेस्ट एंड कम्प्लेक्स देख लिए, पीरियोडिक टेबल में टोटल कितने हैं, एटम का स्ट्रक्चर क्या होता है, सेंटर में कौन सी चीजें होती हैं, कौन सी चीजें इसके अराउंड रिवॉल्व कर रही होती हैं, एटसेट्रा। क्लियर? अब पूरे पीरियोडिक टेबल में अगर आपसे पूछे जाए कितने टाइप्स के एलिमेंट्स हैं, कितने टाइप्स हैं एलिमेंट्स की, तो आप क्या कहेंगे? कितने टाइप्स हैं? चार टाइप्स हैं, ठीक है। सबसे पहली टाइप मेटल्स, ठीक है, फिर आते हैं नॉन मेटल्स। अब मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी इनको याद रखने की। फिर आते हैं बच्चों मेटलॉइड्स, और फिर आते हैं आपके पास नोबल गैसेस, ठीक है। इन्हें मोनोएटॉमिक गैसेस भी कहते हैं और इसको जीरो ग्रुप भी कहते हैं, ये भी अक्सर पूछा जाता है, जीरो ग्रुप भी कहते हैं, ठीक है। अब जो मेटल्स है ना, ये याद रखना है आप लोगों ने, ये ज्यादातर क्या होती हैं, सॉलिड होती हैं, ठीक है। जो नॉन मेटल है ये ज्यादातर क्या होती हैं, गैसेस होती हैं। अब इसमें से एक बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आता है, मुझे भी याद आ गया है कि वो कौन सी नॉन मेटल है, वो कौन सी नॉन मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है। जी बताएं आप लोग। पूरे पीरियोडिक टेबल में दो ही एलिमेंट ऐसे हैं जो लिक्विड फॉर्म में पाए जाते हैं, और वो कौन कौन से हैं?
मरकरी।
सलमान, मोहम्मद अली, हसन, फुरकान, अबरीन, राशिदा, बताएं।
मरकरी।
वेरी गुड। और एक और है,
Ma'am ma'am mercury.
अच्छा मरकरी हो गया, मरकरी का सिंबल है एच जी, एक हो गया, दो हैं ब्रोमीन, ठीक है, ब्रोमीन, ऑरेंज, रेड ऑरेंज कलर होता है इसका, ठीक है। और मरकरी कहाँ होता है? मरकरी हीट सेंसिटिव बहुत ज्यादा है, और ये किसमें यूज किया जाता है, इसीलिए किसमें, थर्मोमीटर में यूज किया जाता है। और आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि जो थर्मोमीटर का पूरा वेट होता है वो किसका होता है, मरकरी का होता है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा डेंस है, इसकी डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। वो जो सारा वो हमें नजर आ रहा होता है वो शीशे का बना हुआ, उसका वेट नहीं होता, उसमें मौजूद जो, अ, ये, अ, सिल्वर कलर के ड्रॉप्स होते हैं उसका होता है, that is mercury. पता है ना इस चीज का कि उसके अंदर मरकरी यूज होता है?
Yes ma'am.
Yes ma'am इतना पता है उसमें मरकरी यूज होता है थर्मामीटर में।
हम्म, देखिए मुझे आ-, आंसर करते रहे, मुझे पता चले, मैं गूंगे बहरे सुम्मुम बुकमुन उम्मी उन लोगों को नहीं पढ़ा रही हूँ।
लेकिन क्यों यूज होता है ये नहीं मालूम।
काइंडली आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि बोलते रहें, गलत बता दें, बता दें कुछ, ठीक है।
मैडम ये नहीं मालूम कि यूज क्यों होता है, मतलब उसकी जगह
यही मैं बता रही हूँ क्योंकि ये टेम्परेचर सेंसिटिव बहुत ज्यादा है, ठीक है, बहुत ज्यादा टेम्परेचर सेंसिटिव, इसलिए ये यूज होता है।
कोई और क्यों नहीं। अच्छा अच्छा ठीक। ठीक है।
अच्छा अब फिर अच्छा नॉन मेटल्स क्या है मैंने बता दिया आपको, ज्यादातर गैसेज होती हैं, ठीक है। मेटलॉइड्स क्या होते हैं, वैसे हम मेटल्स को ये कहते हैं कि जिनमें से इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाए, ठीक है, और जिनमें से ना हो वो क्या होते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं। और जो दोनों की प्रॉपर्टीज को शो करें उन्हें क्या कहते हैं, मेटलॉइड्स। और नोबल गैसेस क्या होती हैं, जिन्हें जीरो ग्रुप कहते हैं। नोबल गैसेस वो होती हैं जैसे हमारे पास हीलियम है, नियोन है, आर्गोन है, ठीक है, ये मेटल्स भी नहीं होती हैं और नॉन मेटल्स भी नहीं होती और ये एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा पाई जाती हैं। क्लियर। अब जैसे ये हीलियम है, नियोन है, नियोन बल्ब्स में होता है, हीलियम किसमें यूज होता है, ये गैसी गुब्बारे वगैरह इनमें बहुत ज्यादा, ये लाइटर होता है as compare to the air, ठीक है। फिर जैसे क्रिप्टॉन है या रेडोन है, ये भी ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है। फिर जीनोन है, ये क्या है तमाम, ये नोबल गैसेस है। क्लियर। अगर आपसे पूछा जाए सबसे कॉमनेस्ट एलिमेंट कौन सा है अर्थ पे, अर्थ पे सबसे आम पाए जाने वाला एलिमेंट कौन सा है अर्थ पे, तो आप क्या बताएंगे?
मैम नाइट्रोजन।
कौन सा? हाइड्रोजन। वो एक्सेस में मैं आपको बताऊंगी, उसकी मैं परसेंटेज आपको बताऊंगी। हाँ, वो एटमॉस्फेयर में होती है, याद रखिएगा ये, क्योंकि नाइन टेंथ में या हमने इसमें पढ़ा होता है नाइट्रोजन कितने परसेंट है, सेवेंटी एट परसेंट है, ठीक है। ऑक्सीजन कितने हैं, ट्वेंटी वन परसेंट है, और आर्गोन कितने हैं, आर्गोन कितने परसेंट है, Zero point zero three percent, कुछ इस तरीके से है, ठीक है।
वो टू percent.
और ये ट्वेंटी वन परसेंट है। तो ये ये होती है एटमॉस्फेयर में इनकी कंपोजिशन, सही है। तो इस तरीके से आप लोगों ने, ये मैं पूछ रही हूँ commonest element on the earth, तो आपने बताना कौन सा है, हाइड्रोजन, ठीक है। ये एच टू मैं इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि गैसेज है हमेशा टू मॉलिक्यूलर फॉर्म में पाई जाती हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं एटमॉस्फेयर का कॉमनेस्ट एलिमेंट कौन सा है, ये अर्थ का हो गया, और अगर मैं पूछूं एटमॉस्फेयर का कौन सा है,
फिर नाइट्रोजन होगा ma'am.
That's good, very good, शाबाश, ठीक है, नाइट्रोजन होगा, that is seventy eight percent, ठीक है, सबसे ज्यादा नाइट्रोजन होता है। अगर मैं आपसे पूछूं लिथोस्फेयर में, अब ये पता है ना लिथो किसको कहते हैं,
ऑक्सीजन।
लिथोस्फेयर होता क्या है, ऑक्सीजन, शाबाश। चार तरह के स्फेयर होते हैं, अब मैं इसी इसकी डिटेल में चले जाएंगे हम, मतलब मैं जाना नहीं चाह रही, लेकिन थोड़ा सा बता दूं। लिथोस्फेयर, बायोस्फेयर, लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर और क्या होता है एक एटमॉस्फेयर, ये चार स्फेयर हैं, one two three and four. Biosphere कौन सा होता है, वो स्फेयर जिसमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, ठीक है, जिसमें जिंदा जानदार चीजें पाई जाती है। हाइड्रो कौन सा होता है, जो पानी पे मुश्तमिल होता है। लिथो क्या होता है, जमीनी, ठीक है। एटमॉस्फेयर क्या होता है, गैसेस का, सही है, याद रहेगा ये। Is that clear?
Ji ma'am.
Voice समझ आ रही है अमरीन?
मैम ये बायोस्फीयर के बाद कौन सा है?
बायोस्फीयर के बाद मैंने लिखा हाइड्रोस्फीयर, ठीक है, फिर लिथो, फिर एटमॉस्फेयर। हाइड्रोस्फीयर जिसमें हाइड्रो, हाइड्रो क्या होता है? पानी, वाटर, ठीक है, और लिथो जमीनी, ठीक है, एटमॉस्फेयर गैसेस का गिलाफ है, ठीक है, जिसमें आगे फर्दर चार स्फीयर्स आ जाते हैं, troposphere, stratosphere, mesosphere and thermosphere.
वाटर।
और अगर मैं कहूँ हम लोग, आप लोग किस स्फीयर में हैं? हम और आप किस स्फीयर में हैं?
लिथो।
बायोस्फीयर में।
लिथोस्फीयर में मैम।
लीथो में हो,
जमीनी।
बायोस्फीयर।
हाँ बा
बायोस्फीयर में आते हैं, ठीक है। ये देखें, ये अर्थ है, ये अर्थ है, इसके ऊपर क्या आ जाता है? बायो, और इसके ऊपर क्या आ जाता है? एटमॉस्फेयर, ठीक है। और एटमॉस्फेयर, ये ये देखें, चले मैं इसको थोड़ा सा बना दूं, ये बायो और ये क्या बना आपका लीथो, और जो वाटर का वाला पार्ट होगा ये सारा क्या होगा? हाइड्रो, ठीक है।
हाइड्रो।
आप यहाँ पर है और इसमें एटमॉस्फेयर में आगे फर्दर चार ऐसे लेयर होती हैं। ये सबसे नीचे है ट्रोपोस्फेयर जिसमें ये तमाम किस्म के मौसम वगैरह पाए जाते हैं। और अगर आपसे ओजोन का बहुत ज्यादा पूछा जाता है, जो क्या करता है, जो क्या करती है सनलाइट से आने वाली, ये सन है, सनलाइट से आने वाली हार्मफुल रेडिएशंस को रोकती है, वो कहाँ पे होती है आपकी? दूसरी लेयर में, that is called stratosphere, ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर, फिर मीजोस्फेयर, फिर आता है आपके पास थर्मोस्फेयर, ठीक है। ये एटमॉस्फेयर के आगे चार लेयर्स आ जाती हैं। लेकिन जो ओजोन है, ओजोन है, ओजोन लेयर है, प्रोटेक्टिव जो लेयर है, वो कहाँ पे पाई जाती है? स्ट्रेटोस्फेयर में। इसी वजह से इसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, टू डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। क्लियर?
जी।
यहाँ तक समझ आ गई ये सबको?
Yes ma'am.
Ma'am थोड़ा ज्यादा हो गया है, चलो।
ऊपर से तो नहीं जा रहा जी?
मैम थोड़ा लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर ये आप रिपीट कीजिएगा।
कर देती हूँ मैं भी। और अली क्या बोल रहे हैं?
असल में मैम एकदम लेयर्स एक ज्यादा आ गई हैं तो बंदा थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है।
ओह, मैं मतलब मैंने फ्लो में जाके बता दिया है, नहीं बताना चाहिए था। चले कोई बात नहीं, मैं ये बता देती हूँ। ये असल में ना इसमें एमसीक्यूज आता है। एटमॉस्फेयर जो हम पढ़ रहे हैं ना, एटमॉस्फेयर की जो हमने पढ़ा, इसकी ना चार लेयर्स हैं, ठीक है। पहली जो लेयर होती है, अगर मैं इसको ऐसे ड्रॉ करूं तो ये जो फर्स्ट लेयर होती है, सबसे लोअर लेयर होती है, इसको हम कहते हैं ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। इससे ऊपर वाली जो होती है इसको कहते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। नोट करेंगे तो ये चीजें आपके माइंड में बैठ जाएंगी, और अगर सिर्फ सुनेंगे तो एक कान से सुनेंगे दूसरे से निकल जाएंगे, ठीक है। इससे ऊपर होती है मीजोस्फेयर, ठीक है, और इससे ऊपर होती है थर्मोस्फेयर।
क्लियर? तो जो ये ट्रोपोस्फेयर है ना, ये तमाम एयरक्राफ्ट्स वगैरह इसी में मूव करते हैं, हवाई जहाज इसी में मूव करते हैं। और जो ये चारों वेदर हैं ये भी कहाँ पाए जाते हैं, इसी में पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसमें जो स्ट्रेटोस्फेयर है इसमें क्या होती है, ओजोन लेयर मौजूद होती है, ठीक है। ओजोन लेयर जो क्या कर रही होती है, ऐसी नुकसानदाह रेडिएशंस को रोक रही होती है जो क्या करती हैं, इंफ्रारेड रेडिएशन जिसे हम कहते हैं, और जो क्या करती हैं, जिनका जिनके अगर जो जमीन पे पहुंचे तो क्या होता है, कैंसर कॉजिंग होती है, ठीक है, कैंसर कॉज करती हैं, यानी कि ऐसे नुकसानदाह रेडिएशंस को। अब हो क्या रहा है असल में, जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा है, जो अर्थ है यहाँ पे एमिशन ऑफ गैसेस बढ़ती जा रही हैं, ठीक है, आपको पता है फ्यूल की बर्निंग की वजह से, सही है, तो उसकी वजह से जो ये प्रोटेक्टिव लेयर है ना आपकी, ये क्या होती जा रही है, टूटती जा रही है, ठीक है। इसमें क्या होते जा रहे हैं, ऐसे होल्स आ जाते हैं, ऐसे जैसा मैंने ये बनाया, ऐसे होल्स क्रिएट होते जा रहे हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ओजोन होल्स, जिनमें से रेडिएशन गुजरती है जमीन पे, ठीक है। और यही वजह है, याद रखिएगा, कि हर साल टेम्परेचर, हर साल गर्मियां पिछले वाले साल से, पिछले साल से, प्रीवियस ईयर से ज्यादा होती हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब जो टेम्परेचर है, जब वो जमीन पे इंट्रैप होकर रह जाएगा तो जो ग्लोब है, जो दुनिया है, उसका टेम्परेचर क्या कर जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है, एक्सीड कर जाएगा। इसी को हम फिर कहते हैं, एक टर्म देते हैं, global warming. Global warming. Clear? यहां तक चीजें समझ आ गई हैं? ये हमने थोड़ा सा डिटेल में गए इसके एटमॉस्फेयर की, तो ये आप लोगों ने लिख लेना है ऐसे। यहां तक समझ आ गई है?
Yes ma'am.
जी, सबको आ गई है? उठ जाए शाबाश। ये जो बाकी बच्चे बैठे हुए हैं, हसन है, ये फुरकान है या फरहान है, क्या नाम है, सलमान है। अच्छा जी, ये हम ना थोड़े से इसके डिटेल में गए, लेकिन मैंने अभी ये कराना नहीं था, लेकिन वो जिक्र आ गया तो मैंने उसको करवा दिए, कोई बात नहीं। आ, अब अगर आपसे पूछा जाए रेयरेस्ट एलिमेंट कौन सा है, सबसे कम पाया जाने वाला, सबसे कम पाए जाने वाला एलिमेंट कौन सा है? तो वो है एस्टाटीन, ठीक है, एस्टाटीन, इसको शो ऐसे करते हैं, एस्टाटीन, ठीक है। और याद रखिएगा अगर आपसे ह-, सबसे ज्यादा लाइटेस्ट भी पूछा जाता है ना, लाइटेस्ट हल्की, ठीक है, वो कौन सा है? हाइड्रोजन है, ठीक है, हाइड्रोजन है। और ये क्या होती है?
जी।
गैस होती है, याद रखिएगा। और पीरियोडिक टेबल में एक, एक सौ अट्ठारह में से तकरीबन अस्सी परसेंट जो है वो मेटल्स ही हैं, ठीक है, मेटल्स ही हैं। क्लियर?
जी।
अच्छा, कभी आप लोगों ने एक नाम सुना है फ्री मेटल्स? फ्री मेटल्स का कभी सुना है आप लोगों ने? फ्री मेटल्स क्या होती हैं?
मैम I guess उनमें इलेक्ट्रॉन जो है वो वैलेंस शेल में फ्री हो रहे होते हैं, मतलब फ्री फिर रहे होते हैं।
अ, नहीं, इसमें बेसिकली ये होता है, उन्हें इनर्ट मेटल्स को, इनर्ट मेटल्स को फ्री मेटल्स कहते हैं, जो कि इफेक्ट नहीं होती जल्दी से किसी भी चीज से, ठीक है, वाटर है या इन्वायरमेंटल कंडीशंस है उससे इफेक्ट नहीं होती, उन्हें कहते हैं फ्री मेटल्स, ठीक है। या इनको हम एक और नाम भी देते हैं, अ, इन्हीं को हम ट्रांजिशन मेटल्स भी कह रहे होते हैं समहाउ, और इनको इनर्ट मेटल, ट्रांजिशन से ज्यादा इनको इनर्ट कहते हैं। इनर्ट, इनर्ट क्या, क्या होता है? वो चीज जो दूसरे किसी के अटैक को रोक रही हो, रेजिस्ट कर रही हो, इनर्ट मेटल। और वो कौन कौन सी हैं? वो तीन ही हैं, और वो कौन सी हैं? प्लैटिनम, सिल्वर, ठीक है, और ये आपके पास है गोल्ड, ठीक है, ये आपके पास है सिल्वर और ये आपके पास है गोल्ड, प्लैटिनम। इन तीनों में से सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव कौन सी चीज है?
Platinum.
Platinum, very good, ठीक है, ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, फिर गोल्ड और फिर आता है सिल्वर, लेकिन ये इनर्ट मेटल है, ठीक है, याद रखिएगा इनको।
मैडम प्लेटिनम क्यों इतना एक्सपेंसिव है? मैं समझ रहा था कि गोल्ड एक्सपेंसिव है।
इसकी ना, हाँ जी, इसकी प्रॉपर्टीज कुछ इस तरह से, असल में जो गोल्ड है ना, आप देखते हैं कि जितने भी ज्वेलरी वगैरह में जो यूज होता है या वैसे ऑर्नामेंटल्स में यूज होता है, with the passage of time इसकी जो सरफेस है वो क्या हो जाती है, डल हो जाती है, ठीक है, टार्निश्ड हो जाती है। क्यों, किसकी वजह से? गैसेस के अटैक की वजह से, ठीक है, या मोइस्ट एयर की वजह से। लेकिन जो प्लाटिनम है इसमें यह खसूसियत है कि इस ये कभी भी, कभी भी ये जो है, ये मेटल जो है वो क्या नहीं होती, धुंधली नहीं होगी, खराब नहीं होगी, सरफेस खराब नहीं होगी, ठीक है। अब तो लोग पता है क्या करते हैं, जो, अ, मतलब हैं वो किसी ने दांत भी लगवाने हो ना तो वो इसके बनवाते हैं, प्लाटिनम के बनवाते हैं, ठीक है। फिर उसके घर वालों को उस पे, अ, उस उनकी मतलब वफात पे उनकी फिक्र नहीं होती, उनके ये फिक्र होती है कि कौन लेगा वो, कि उनके दांत कौन,
मैम ये काफी महँगे होते होंगे।
बहुत ज्यादा महँगी होती है, बहुत ज्यादा महँगी होती है। ले- एक अगर एक टाइम में गोल्ड let's suppose अगर अ, जा रहा है वन लाख, वन बिलो वन लाख जा रहा था, सेवन सेवेंटी एटी पे जा रहा था, तब उस टाइम पे जो गो- ये प्लाटिनम है वो फोर फाइव लाख पे था, ठीक है, मतलब ये आ, इमदाद, इमाद, इमाद खान कैसे हैं आप? पहले तो आप ये बताएँ, अनम्यूट करें खुद को जल्दी से।